ये तीन गलतियां कभी मत करना, लोग बहुत ज़्यादा भाव खाने लगते हैं। क्योंकि हम लाइफ में जब हम relationship में जाते हैं ना, हम कुछ कुछ गलतियां करते लगते हैं। हम सोचते हैं कि हम बहुत केयर कर रहे हैं, बहुत रिस्पेक्ट कर रहे हैं, बहुत value कर रहे हैं, हम एफर्ट लगा रहे हैं, हमें तो ये चीज़ करनी चाहिए। और अनजाने में हम ऐसी गलतियां कर जाते हैं ना जिससे सामने वाला इंसान हमारी value करना ही भूल जाता है। तो ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद बस इतना है कि प्लीज़ अपनी value मत खोइए, क्योंकि अगर किसी इंसान ने भाव खाना स्टार्ट कर दिया ना आपकी बातों से, आपके एक्शंस से, फिर आप कुछ भी कर लो, आपके एफर्ट्स की कोई value ही नहीं होगी। आप कितना भी एफर्ट लगा लो, सामने वाले इंसान को लगेगा I deserve it, मेरे को तो ये मिलना ही चाहिए, मेरे को इस कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, मेरे को ये चीज़ मिलनी ही चाहिए। तो इस तरह से लोगों के अंदर एटीट्यूड आ जाता है, भाव खाने लगते हैं। और आपकी value जो यहाँ होती है ना एक relationship में कि दोनों इक्वल है, आपकी गिर के यहाँ आ जाती है, सामने वाले की यहाँ पहुँच जाती है, समझ रहे हो? तो इस तरह की चीज़ें नहीं करनी है। क्या नहीं करना है इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Instagram पे फॉलो नहीं किया है, आईडी दिख रही है, इस आईडी पे जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक नहीं फॉलो किया है, देख लीजिएगा, ऑलरेडी वहाँ पर बहुत सारी वीडियोज़ हैं एंड वहाँ पर मैं डेली लाइव आता हूँ, तो आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हो और वहाँ पे बातचीत कर सकते हो। अगर आपको मेरे से पर्सनली बातचीत करनी है, WhatsApp नंबर दिख रहा है, इस नंबर पे आप मैसेज कर सकते हो और मेरे से पर्सनली बात कर सकते हो। और ये जो भी बुक होगा, स्लॉट बुक होगा, वो पेड है, it's not free, तो प्लीज़ इस चीज़ को कंसिडर ज़रूर कीजिएगा। ओके, तो सबसे पहली गलती जो हम अक्सर कर देते हैं वो है मेकिंग एवरीथिंग ईजी। हर एक चीज़ को बहुत आसान बना देते हैं कि सामने वाले इंसान को इज्जत मिलना हो गया, रिस्पेक्ट मिलना हो गया, केयर मिलना हो गया, value मिलना हो गया, लॉयल्टी मिलना हो गया, बड़ा ईजी है। मतलब हमने सब कुछ परोस करके दे दिया है कि तुम्हें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है बेबी, मैं सब कुछ कर रही हूँ तुम्हारे लिए, मैं सब कुछ कर रहा हूँ तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए मैं जान दे दूंगा, ये कर दूंगा, सब कुछ करूँगा, हम सब कुछ तुम्हारे लिए कर रहे हैं, तुमसे प्यार करते हैं ना इसलिए हम तुम्हारे लिए जान भी दे देंगे, सब कुछ करने को रेडी है। सामने वाले इंसान को हम कुछ भी करने नहीं दे रहे हैं। तुम्हें कॉल लगाने की जिम्मेदारी मेरी है, सुबह मैं कॉल करूंगी, शाम को मैं कॉल करूंगा, आ, मतलब मैं ही सब कुछ करूंगा, मैं ही सारी चीज़ें करूंगा, सुबह दोपहर शाम जब भी कॉल करना होगा, मैसेज करना होगा, सब मैं करूंगा। सामने से कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं आएगा, जब मैं कॉल मैसेज करूंगी तो उठा लिया जाएगा। हम सब कुछ अवेलेबल करा करके देते हैं। एंड आफ्टर ए टाइम जब सामने वाला इंसान इग्नोर करता है, हमें लगता है हमें क्यों कर रहा है इग्नोर, तो आपने उसके भाव बढ़ा दिए। होता है ना कि जिस चीज़ की डिमांड ज़्यादा होगी और सप्लाई कम होगा, उसकी value बढ़ जाएगी। आप उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ा रहे हो ना, और अगर किसी चीज़ की सप्लाई बहुत ज़्यादा और डिमांड कम है, value गिर जाएगी। आप बार बार मैसेज किए जा रहे हो, कॉल किए जा रहे हो, आपकी सप्लाई बहुत ज़्यादा है उस इंसान के सामने, उसे नहीं चाहिए इतना कुछ चीज़ें, तो आपकी value गिर जाएगी। It happens, it happens always कि हम किसी भी इंसान को कोई चीज़ ईजिली अवेलेबल करा देते हैं, कोई भी चीज़ तुम्हें ईजिली मिल जाएगी, तुम्हें उस चीज़ की value ही नहीं पता होगी।
किसी इंसान को तुम्हें प्यार में अगर पाना भी है, कोई क्रश है तुम्हारा, तुम उसके पास गए, तुमने बोला यार I like you, I love you, उसने बोला वाह आई लव यू बोल दिया, I love you too baby, I love you too, मैं बहुत प्यार करती हूँ तुमसे, मैं तुम्हारे मतलब मैं तुम्हारे ही सपने देख रही हूँ। एक ये लड़की है, एक दूसरी लड़की है जिस पर जाकर के उसने ट्राई किया और उसने कहा कि no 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 I am not interested. उसने दो, दो बार दोबारा ट्राई किया, तिबारा ट्राई किया, फिर उसने कहा ठीक है यार, आ, इतना तुम एफर्ट लगा रहे हो, ठीक है मैं सोचूंगी। फिर उस तरह से वो कर रही है, एक हफ्ते, दस दिन, महीने, दो महीने, सामने वाला इंसान पीछे पीछे घूम रहा है। तीन चार महीने के बाद उसने आ, कहा ठीक है एक्सेप्ट कर लेते हैं, कोई नहीं, बट अच्छे से हम relationship कंटिन्यू करेंगे, value मिलनी चाहिए। तो ऑलरेडी उस लड़की की value उसके माइंड में इतना बढ़ चुका है कि वो यूं ही इग्नोर नहीं कर पाएगा उस लड़की को, क्योंकि उसके लिए उसने इतना सारा एफर्ट लगाया है। उसने कुछ भी चीज़ उसको ईजिली नहीं दे दिया कि सब कुछ एक्सेप्टेबल है, उसने एफर्ट लगवाया है, तो उसकी value उस इंसान को पता होगी। और जो ईजिली मिल गई, क्योंकि कोई भी चीज़ ना इंसान चेंज करता है, जो चीज़ हम चेंज करते हैं ना, जितना एफर्ट लगाते हैं उतना ही हमें उसकी value पता होती है। कोई बिना एफर्ट के यूं ही एक बार में मिल गया, उसकी value कम हो जाएगी। जो बहुत एफर्ट लगाने के बाद मिलता है उसकी value बढ़ जाएगी। तो चीज़ों को ईजिली अवेलेबल कराना बंद कीजिए। दूसरी गलती हम ये करते हैं अक्सर relationship में, हर टाइम अवेलेबल रहना, ज़रूरत से ज़्यादा अवेलेबल रहना। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन तुम कॉल पे बैठो, WhatsApp पे बैठो, मैसेज पे बैठो कि यार देखूँ उसका मैसेज आ गया, ठीक तुरंत रिप्लाई, उसका कॉल आ गया पिकअप कर लिया तुरंत, उसका कॉल मैसेज कभी भी चौबीस घंटे में कभी भी आ रहा है, वो बैठे हैं, आप कर रहे हो, सामने वाला इंसान value ही नहीं कर रहा है, देख ही नहीं रहा है, बट उसका कॉल मैसेज के लिए तुम बैठे पड़े हो। उसका कह रहा है यार मैं फ्री होऊंगा मैं कॉल कर दूंगा, तुम बैठे हुए हो फ़ोन पकड़ करके, तुम्हारा कोई काम नहीं है, तुम्हारा कुछ भी नहीं है, तुम्हारी ज़िंदगी को कोई ड्रीम्स नहीं है, कोई सपने नहीं है। तो जब तुम अपने आप को इस तरह से बना लोगे तो सामने वाला इंसान भी तो तुम्हें उसी नज़रों से देखेगा कि ये तो वैली है, इसको क्या करना है, कभी भी मैं कॉल कर सकता हूँ, कभी भी मैसेज कर सकता हूँ। तो आपने अपना भी बना के रखा है कि यार मैं भी बिजी हूँ, मैं भी काम कर रही हूँ, मैं पढ़ाई कर रही हूँ, मैं ये कर रही हूँ, मुझे इतना ही टाइम है, तो उस टाइम की value होगी। फिर सामने वाले इंसान की नज़रों में भी आपकी value होगी कि आपसे बात करने के लिए इतना ही टाइम है उसके पास। तो ज़रूरत से ज़्यादा किसी भी इंसान के लिए किसी भी चीज़ में अवेलेबल होना बंद कीजिए। तीसरी एक बड़ी गलती है अपना वीक पॉइंट बताना। मैक्सिमम टाइम पे लोग ये गलती कर जाते हैं और बाद में सामने वाला इंसान उसी चीज़ को लेकर के उन्हें ब्लैकमेल कर रहा होता है। अपने वीक पॉइंट्स बता देना, मैं तुम्हारे बिना जी नहीं सकती हूँ, मैं तुम्हारे बिना मेरे से रहा नहीं जाता है, तुम्हारी यादें मुझे चौबीस घंटे आती हैं, तुम्हारे, तुम्हारा ही ख्याल रहता है, तुम एक दिन कॉल नहीं करते हो मेरी जान निकल जाती है, मेरे से जीना मुश्किल हो रहा है, मैं मतलब तुम्हारे बिना मेरी ज़िंदगी कुछ है ही नहीं, मेरी कोई value ही नहीं है, तुम हो तुम ही से सब कुछ है, तुम नहीं हो तो मेरी ज़िंदगी कुछ भी नहीं है, मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ, कोई भी नहीं है, कोई मेरी value नहीं कर रहा है, मेरी फैमिली मेरी इज्जत नहीं करती है, मेरे फ्रेंड्स मुझे नहीं मानते हैं, हर कोई मुझे भगाता है, तुम ही एक इंसान हो जहाँ से मुझे वैलिडेशन मिल रहा है, जहाँ से मुझे value मिल रहा है, जिस इंसान के साथ मैं लाइफ जीना चाहती हूँ। अगर तुमने अपनी ये कमियाँ सामने वाले इंसान को बता दिया, अब तो उस इंसान के लिए तुम बड़े मोहरे बन गए हो कि वो कुछ भी करेगा, तुम्हारी दोस्त तुम्हारी value नहीं कर रहे, तुम्हारी फैमिली तुम्हारी बात सुन, सुनने को रेडी नहीं है, तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ, तुम्हारी अपनी नज़रों में तुम्हारी कोई value नहीं है, मैं तो कुछ भी कर सकता हूँ।
तुमसे कुछ भी कराना हो, क्या करना है, एक दिन बात नहीं करूंगा, तुम तो मर ही जाओगे ना, बात नहीं करेंगे तुम तो जीना ही छोड़ दोगे, तुम तो जी ही नहीं पाओगे मेरे बिना। तो कुछ भी कराया जा सकता है तुमसे ना बात करके, तुमसे नाराज होके, अंडरस्टैंड? तो अगर आप ये चीज़ें जाकर के शेयर करोगे कि मेरे में ये कमियां हैं, मैं इस चीज़ से डोमिनेट हो सकती हूँ, मुझे इस तरह से डोमिनेट किया जा सकता है, definitely people will do it. तो अगर ये तीन चीज़ें हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, अगर ये आप गलतियां करते रहोगे, और भी कुछ कुछ चीज़ें हैं बट ये तीन इंपॉर्टेंट हैं, इसका ख्याल रखना। अगर आप ये गलतियां करते रहोगे तो आप अपनी वैल्यू खो दोगे और सामने वाले इंसान का एटीट्यूड बढ़ जाएगा, उसका ईगो बढ़ जाएगा, उसके भाव बढ़ जाएंगे। I hope video तुम्हें समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। पहली बार चैनल पे आए तो please visit the channel, if you think it is valuable तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड आने वाली वीडियोज का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा।